अगर मन कर रहा है कुछ चटपटा टेस्टी खाने का तो ज़रूरी नहीं कि अनहेल्दी चीज़ें ही खाई जाएं। आज हम हेल्दी चीज़ों से बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार सी टेस्टी चटपटी चाट। तो सबसे पहले मैंने ले लिए हैं मखाने। मखाने ना हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, कैल्शियम से भरपूर होते हैं। अगर आपके बच्चे कुछ स्पेशल खाना चाहते हैं तो ये हेल्दी Makhana chaat उन्हें आप खिला सकते हैं। मखानों को मैंने डाल दिया है एक पैन के अंदर और इन्हें लो फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे। मखानों को भूनते समय स्टार्टिंग में ही आपको घी नहीं डालना है। जब मखाने लगभग तीन चार मिनट भुन जाए ना, उसके बाद आप इसमें डालें आधा चम्मच घी। मैंने यहाँ पर ये डेढ़ कप मखाने लिए थे तो इसमें आधा चम्मच घी डाला है। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। अब यहाँ पर सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और मखानों को भूनेंगे। इस तरह थोड़ा सा काली मिर्च और नमक डालने से मखानों में अंदर तक चटपटा फ्लेवर आ जाएगा। अब मखाने जो हैं अच्छे से भुन चुके हैं, ये अच्छे क्रिस्पी हो गए हैं। तोड़कर देखें, ये देखिए एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। तो बस फ्लेम ऑफ करके इन्हें अलग बर्तन में निकाल लें। तो एक बोल में ये मखाने मैंने निकाल लिए हैं। अब यहाँ पर इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज, इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर और ये डाल दीजिए इसमें बारीक कटा हुआ खीरा। मैंने खीरा का छिलका नहीं हटाया है, इसे धोकर कट करके डाला है, आप चाहें तो छील कर भी डाल सकते हैं। एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दी है। साथ में मैंने ना इसमें डाल दी खट्टी मीठी इमली की चटनी, इससे ना ये बहुत ही यम्मी लगेगा। अब यहाँ पर मेरे पास है हरे धनिए पुदीने की चटनी, ये भी मैंने इसके अंदर डाल दी है। और अब ना मैं इसके अंदर डाल दूंगी थोड़ा सा चाट मसाला, चटपटा फ्लेवर आएगा इससे। और यहाँ मेरे पास है अनार के दाने, ये भी डाल दिए। शाम की ना छोटी मोटी भूख में आप इस रेसिपी को झटपट बना सकते हैं। थोड़े से मैंने इसमें नायलॉन सेब डाल दिए हैं। अब डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। बहुत अच्छे से इसे हमें मिक्स कर देना है। तो जब भी शाम को चार साढ़े चार बजे बच्चे कहें ना भूख लग रही है, तो उनको ये मज़ेदार सी चटपटी टेस्टी हेल्दी रेसिपी दी जा सकती है। तो हमारी ये Makhana chaat हो चुकी है तैयार, तो इसे सर्व करें। ये खाने में बहुत ही यम्मी लगती है। ऊपर से आप थोड़ी सी चटनी इसमें और डाल दीजिए। तो यहाँ पर दोनों चटनी मैंने डाल दी हैं और ऊपर से इसे थोड़ा सा गार्निश कर देंगे। ये डाल दिए हमारे अनार के दाने और साथ में थोड़े से नायलॉन सेब भी हम डाल देंगे। चाट के नाम पर ज़रूरी नहीं है कि हम कुछ तला हुआ ही खाएं, इस तरह हेल्दी रेसिपी बनाकर भी खाई जा सकती है। तो सेहत और स्वाद से भरपूर इस रेसिपी को आप भी अपने घर ज़रूर बनाएं और सबको खिलाएं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें।